Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ब्यूटीफुल सा back Neck Design देखने वाले हैं। तो इसके लिए हमने पूरे ब्लाउज़ की कटिंग कर ली है। इसका जो शोल्डर हमने रखा है पूरा सात इंच रखा हुआ है। अब यहाँ पर हम गले के लिए निशान चार इंच पर लगाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने चार इंच इसकी विड्थ ली हुई है और इसकी लंबाई हमको चार इंच लेनी है गले की। तो पहले हम गले की लंबाई चार इंच लेंगे क्योंकि यहाँ पर पहले हमें वोट नेक बनाना होगा, उसके बाद नीचे हमारा पैटर्न बनेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने चार इंच की चौड़ाई और चार इंच की लंबाई लेके यहाँ पर एक बॉक्स बना लिया है। अब यहाँ पर हम डेढ़ इंच की बिल्कुल कोने से लाइन खींचेंगे। डेढ़ इंच पर यहाँ पर गोलाई देंगे, हाफ इंच पर गोलाई नहीं देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर डेढ़ इंच पर निशान लगाया और इस तरीके से गोलाई कर लेनी है। ये हमने अपने गले पे गोलाई कर लिया। अब इसके बाद टोटल लेंथ लेनी है आपको, जितना भी गला रेडी रखना है उसमें से हाफ इंच प्लस करके मुझे साढ़े नौ इंच रेडी रखना है तो मैंने हाफ इंच दस इंच प्लस किया। और फिर इधर साइड को आप, आपको जितना डीप रखना है उतना निशान लगा सकते हो। तो अभी मैं तीन इंच पर निशान लगा रही हूँ। अगर मुझे ज़्यादा डीप रखना होगा तो मैं थोड़ा सा और डीप कर लूँगी बाद में। तो अभी हम देखते हैं कि तीन इंच पर कितना डीप आता है। इस तरीके से यहाँ पर पूरे में लाइन खींच लेनी है क्योंकि यहाँ पर अब हमको एक राउंड बनाना होगा। इस तरीके से हमने यहाँ पर निशान डाल दिया, बॉक्स बना लिया। अब यहाँ पर हल्का सा गोलाई करते हुए यहाँ पर पैटर्न अपने गले का देना है। तो इस तरीके से हल्का सा पैटर्न देते हुए यहाँ पर हम गोलाई कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर हल्की सी गोलाई कर लिया है। इस तरीके से देख सकते हो ये हमने गोलाई कर लिया। अब यहाँ पर अगर आपको थोड़ा और डीप ले जाना है तो डीप कर सकते हो, अगर कम डीप रखना है तो आप इसी तरीके से पहले वाले निशान पे कटिंग करो, ठीक है। तो मैंने हल्का सा डीप कर दिया है। अब इसको हम कट कर लेंगे। तो बाहर वाले निशानों से इसकी कटिंग कर लेंगे। तो चलो यहाँ पर हम इस तरीके से ये कट कर लिया। तो ये हमने अपने गले के पैटर्न को कट कर लिया है। अभी हम नीचे से कम से कम हाफ इंच इधर साइड से बाहर की तरफ से हाफ इंच और आगे की साइड गोलाई में इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। तो नीचे से हमने ये बराबर कर लिया है, लेकिन साइड से हमने थोड़ा सा हाफ इंच ऊपर उठाते हुए लिया है। अब इस तरीके से ये हमने अपने अस्तर के मतलब गले का डिज़ाइन कट कर लिया है। अब यहाँ पर हम ले लेंगे अपना मेन फैब्रिक। तो मेन फैब्रिक के ऊपर हम अपना अस्तर वाला फैब्रिक रखेंगे और इस तरीके से अच्छे से रखने के बाद अब हम नीचे से सिलाई लगाएंगे। पूरे गले पे यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे और नीचे की साइड यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसे पिन से सिक्योर कर लिया है और यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। नीचे से जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें कट कर लेना है और छोटे-छोटे से कट्स लगा देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हम गले पे सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर हम गले पे सिलाई लगा लेते हैं। तो बस हाफ इंच वो सॉरी एक पैर का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लेना है।
अब इसके बाद जो भी हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक है, मेन फैब्रिक, उसको हम अस्तर वाले फैब्रिक के बिल्कुल बराबर से कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर हम पूरे में कटिंग कर लेते हैं। तो देखो इस तरीके से हमने कटिंग कर लिया। अब यहाँ पर हमें छोटे-छोटे से कट्स लगा देना है पूरे में, जिससे कि ये आसानी से फोल्ड हो सके। तो इस तरीके से हमने छोटे-छोटे से कट्स लगा दिया और जो भी हमने पिन वगैरह रखा था उनको निकाल दिया है। अब इसको हम यहाँ पर अंदर के साइड से इसे सीधा कर लेंगे। तो इसीलिए हमने अपने मेन फैब्रिक के सीधे साइड में अस्तर का फैब्रिक रखा था, क्योंकि अब इसको पलटने के बाद हमारा जो अस्तर है वो हमारे मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में चला जाएगा। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमारे नोक है किसी भी नोक चीज़ से इसको अच्छे से नोक निकाल देना है। और निकालने के बाद अब हम यहाँ पर पूरे गले पे सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर अब हम पूरे में सिलाई लगा लेते हैं और नीचे की साइड भी फिनिशिंग वाली सिलाई लगा लेंगे। तो इसे हम सिलाई लगा के रेडी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताया करिए, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लिया है, देख सकते हो। अब इतना करने के बाद अब हम यहाँ पर इसको उल्टा करके ले लेंगे और यहाँ पर जो हमारा मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक है इसको बिल्कुल बराबर से जोड़ लेंगे बड़ी बखिया से साइड साइड से। तो चलो हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं और जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल देंगे। सेम तरीके से दूसरे साइड भी हम सिलाई लगा लेंगे, जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक होगा उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो ये हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर ली, ये हमारा पीछे का पल्ला हो गया। अभी हम यहाँ पर डॉट के निशान डालेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर डॉट के निशान आप कपड़े के बंद भाग से मतलब सेंटर से चार इंच दूरी और ऊपर की साइड लंबाई भी चार इंच ले लीजिएगा। मैंने यहाँ पर अंदाजे से लगा दिया है और बस यहाँ पर हम हाफ हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर अपने डॉट पर सिलाई लगा लेंगे। सेम तरीके से दूसरे साइड भी लगा लेंगे। तो दोनों साइड हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं दोनों ही डॉट पर। ये हमने यहाँ पर डॉट पर सिलाई लगा लिया है। नीचे से अपनी सिलाई को लॉक कर देना है क्योंकि यहाँ पर अब हमारा नीचे से पलटेगा नहीं, वरना फिर आपकी सिलाई खुल जाएगी। अब इसके बाद यहाँ पर हम सेंटर पर बटन रख देंगे। तो ये मैंने बटन बनाई हुई है और इसको मैंने यहाँ पर रख दिया और इसको टक कर दिया। तो ये हमारा पूरा back Neck Design बहुत ही आसानी से बिना पेपर पेस्टिंग के रेडी हो गया है। अगर आपको पसंद आया है, वीडियो समझ आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही नई नई वीडियोस देखने के लिए। तो चलो मिलते हैं कल की वीडियो में। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।